अस्सलाम वालेकुम जी तो कैसे हैं सब? होपफुली सब ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में सेव होंगे, हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आज बनेंगे Apple और दही की मज़ेदार सी रेसिपी। तबीयत कुछ नासाज़ थी और मूड कुछ भी नहीं था बनाने का, सोचा चलो जल्दी से फिर से हम ऐसी रेसिपी ट्राई करते हैं। जब भी चैनल पे न्यू आए हैं, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें, बेल के नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें। बहुत शुक्रिया। हमने जी ले ली थी आपके सामने एक प्याली से बहुत कम दही है, उसमें जल्दी से मैंने चीनी को मिक्सअप किया है। चीनी को आपने चम्मच की मदद से मिक्सअप नहीं करना, हैंड बीटर यूज़ करना है, क्योंकि साथ साथ चीनी भी मिक्स हो जाएगी और जो आपका दही है वो भी थोड़ा बीट हो जाएगा, क्योंकि हमें थोड़ा सा लाइट टाइप दही चाहिए था, इसलिए जी हमने उसको बीटर की मदद से बीट कर लेना है, ठीक है। जैसे ही आपको लगे कि आपका जो दही है वो अच्छे से हैंड बीटर की मदद से बीट हो चुका है, तो अब हम चलेंगे जी अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो ये है कि हमने चीज़ों को रखना है अब साइड पे। अब जो हमारा बोल है मेन वाला, वो हम उसको सामने लेके आएंगे। अब जी जो मेरा आगे वाला स्टेप है वो ये है कि मैंने जो मेरे थे सॉरी Apple, वो मैंने उनको छोटे छोटे शेप्स में कटिंग कर लिया था कुछ इस तरह से। देख लें आप, आपने बिल्कुल ही कुछ इस तरह से बारीक बारीक कटिंग करने हैं। और हमने फिर एक अदद बोल लेना है, बोल के अंदर हमने एप्पल्स को ट्रांसफ़र कर देना है, ठीक है। आपने स्लोली स्लोली जो हमारे एप्पल्स हैं हमने उसके अंदर ऐड कर देने हैं। Then जी हम इसके अंदर एक और फ्रूट ऐड करेंगे, वो है बनाना। बनाना हम इसके अंदर ऐड करेंगे। Then हम इसके अंदर चना चाट मसाला ऐड करेंगे। चना चाट मसाला, इसके अलावा आप कोई ऐड कर सकते हैं अगर आपको फ्लेवर पसंद है तो। फ़िलहाल मैंने चना चाट मसाला ऐड किया है। उसके बाद जो हमने दही को बीट करके रखा हुआ था, दही आपने अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक इसके अंदर ऐड करनी है। अब जी इसको आप फ्रूट चाट भी कह सकते हो और फ्रूट सैलड भी कह सकते हो, जो आपका दिल करे आप इसका नेम रख लो। लेकिन मुझे फ़िल वक्त में कुछ खाना था, इसलिए मैंने झटपट फटाफट ये बना लिया है। अब आप इसको क्या नाम देंगे ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, अच्छे अच्छे कमेंट्स करके ज़रूर मुझे बताएगा। उसके बाद ये जो देखें जी, मैंने इसके ऊपर ये है तकरीबन कुछ हाफ लुक अभी फ़ाइनल नहीं हुई है। उसके बाद ही हमने इसके अंदर जामे शीरी ऐड कर दिया था। जैसे ही आप इसके ऊपर जामे शीरी ऐड करेंगे तो उसका जब आपने, मैंने तो इसको मिक्सअप नहीं किया, ठीक है। अगर तो आप इसको मिक्सअप करेंगे तो इसकी लुक जो है वो सेम मार्केट स्टाइल की जो क्रीम चाट मिलती है, जामे शीरी कलर आएगा उसमें, बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा। मुझे उम्मीद है जी मेरी आज की रेसिपी छोटी सी आपको बहुत पसंद आएगी। अल्लाह हाफिज़।